हेलो स्टूडेंट्स, हम आज के इस वीडियो में अर्थशास्त्र का आवश्यकता विहीनता संबंधी परिभाषा को देखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। सामाजिक विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वितरण, विनिमय और उपभोग का अध्ययन किया जाता है, अर्थशास्त्र कहलाता है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में निरंतर व्यापक परिवर्तन होते रहते हैं, इसलिए इसकी कोई एक सटीक परिभाषा देना संभव नहीं है। विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने अर्थशास्त्र को अपने अपने ढंग से परिभाषित किया है। फिर भी अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से अर्थशास्त्र की परिभाषा को पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें से फर्स्ट है धन केंद्रित परिभाषा, सेकंड कल्याण केंद्रित परिभाषा, थर्ड दुर्लभता केंद्रित परिभाषा, फोर्थ आवश्यकता विहीनता संबंधित परिभाषा, फिफ्थ विकास केंद्रित परिभाषा। आज का मेरा टॉपिक यही आवश्यकता विहीनता संबंधित परिभाषा है। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। अर्थशास्त्र का आवश्यकता विहीनता संबंधित परिभाषा प्रोफेसर जे के मेहता ने दिया था। प्रोफेसर जेके मेहता इलाहाबाद विश्वविद्यालय में वाणिज्य विभाग में हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे। उन्होंने अर्थशास्त्र की परिभाषा ही बदल दिया और बहुत प्रसिद्धि पाए। प्रोफेसर जेके मेहता के अनुसार अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो मानवीय आचरण का इच्छा रहित अवस्था में पहुंचने के एक साधन के रूप में अध्ययन करता है। अर्थात अर्थशास्त्र आवश्यकता विहीनता का शास्त्र है। प्रोफेसर जेके मेहता के अनुसार मानव जीवन का उद्देश्य सुख को प्राप्त करना है और इस सुख की प्राप्ति आवश्यकताओं के संतुष्टि से नहीं बल्कि आवश्यकताओं को सीमित करने से होता है। इस प्रकार अर्थशास्त्र इच्छा रहित अवस्था में पहुंचने का परिणाम है। अर्थात अर्थशास्त्र इच्छा विहीनता स्थिति का विज्ञान है। इसलिए मनुष्य को सुख तथा संतोष को प्राप्त करने के लिए अपनी इच्छाओं को कम करते रहना चाहिए। अब हम लोग आवश्यकता विहीनता संबंधी परिभाषा की विशेषताओं को देख लेते हैं, जिसमें से फर्स्ट है अधिकतम सुख आवश्यकता रहित अवस्था में पहुंचने पर प्राप्त। प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार अर्थशास्त्र का उद्देश्य आवश्यकता रहित अवस्था को प्राप्त करना है। प्रोफेसर जे के मेहता के अनुसार मानवीय आवश्यकताओं को क्रमशः कम करते करते उन्हें पूर्णतः समाप्त कर देना चाहिए। नेक्स्ट है वास्तविक सुख की प्राप्ति इच्छाओं को घटाकर।
प्रोफेसर जेके मेहता के अनुसार आवश्यकताएं अनंत है, असीमित है। जैसे ही एक आवश्यकता की पूर्ति होती है, तत्काल ही दूसरी आवश्यकता जन्म ले लेती है। जेके मेहता के अनुसार व्यक्ति को वास्तविक सुख अपनी इच्छाओं या आवश्यकताओं को बढ़ाने में नहीं, बल्कि उन्हें कम करने में निहित है। व्यक्ति के पास साधन सीमित होते हैं और इन सीमित साधनों से भी आवश्यकताओं की संतुष्टि करना संभव नहीं है। अतः अधिकतम सुख की प्राप्ति इच्छाओं को घटाकर ही प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट है सादा जीवन उच्च विचार। प्रोफेसर जेके मेहता महात्मा गांधी के सादा जीवन उच्च विचार का पालन करते हुए अर्थशास्त्र की परिभाषा दिया था। नेक्स्ट है संतुलन की प्राप्ति मस्तिष्क को शिक्षित करके। प्रोफेसर जेके मेहता के अनुसार मस्तिष्क को शिक्षित करके इच्छा रहित अवस्था में पहुंचा जा सकता है। अब हम लोग आवश्यकता विहीनता संबंधी परिभाषा की आलोचनाओं को देख लेते हैं, जिसमें से फर्स्ट है परस्पर विरोधी विचार। प्रोफेसर जेके मेहता ने अपनी परिभाषा में परस्पर विरोधी विचार व्यक्त किया है। एक ओर वे आवश्यकताओं को समाप्त करने की बात करते हैं, जबकि दूसरी ओर वे अधिकतम संतुष्टि की बात करते हैं। अधिकतम संतुष्टि के लिए अधिकाधिक आवश्यकताओं की संतुष्टि आवश्यक है। नेक्स्ट है इच्छा रहित मानव की कल्पना निराधार। प्रोफेसर जेके मेहता का दृष्टिकोण व्यवहारिक नहीं है, क्योंकि आवश्यकता विहीनता के लक्ष्य को प्राप्त करना साधारण जनता के लिए संभव नहीं है। नेक्स्ट है सभ्यता के प्रगति का विरोधी। प्रोफेसर जेके मेहता की परिभाषा सभ्यता की उन्नति के विपरीत है। सभ्यता के विकास के साथ साथ मानवीय आवश्यकताएं बढ़ती है, न कि घटती है। नेक्स्ट है आर्थिक नियोजन तथा विकास विरोधी। आजकल कई राष्ट्रों में प्राकृतिक संसाधनों के सर्वोत्तम विदोहन द्वारा तीव्र आर्थिक विकास के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु आर्थिक नियोजन की नीति को अपनाया जा रहा है। इसके विपरीत जेके मेहता ने आवश्यकताओं से मुक्ति पाने की समस्या को आर्थिक समस्या माना है। इस दृष्टि से मेहता की परिभाषा व्यक्तिगत, सामाजिक तथा राष्ट्रीय विकास में बाधक है। नेक्स्ट है अर्थशास्त्र की उपयोगिता की समाप्ति। प्रोफेसर जेके मेहता इच्छा रहित अवस्था में पहुंचने पर बल देते हैं, जिससे अर्थशास्त्र की उपयोगिता ही समाप्त हो जाएगी।
इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।